नमस्कार दोस्तों, मैं विकास, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। आज से हम उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स के प्रश्न आपको इस वीडियो में देखेंगे और वो भी one liner प्रश्न जो आपकी VDO RE-EXAM परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रश्न है आपका कि वैश्विक खुशहाली दिवस यानी 20 मार्च को जो मनाया जाता है, पर जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 40 खुशहाल शहरों में उत्तर प्रदेश के किस शहर को शामिल किया गया? तो ये किया गया है कानपुर को शामिल। यानी कौन सा स्थान मिला अगर ये पूछा जाए तो 11वां स्थान है। लिस्बन शीर्ष पर रहा। कौन, और अगर ये कहा जाए कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है तो लिस्बन जो शहर है वो शीर्ष पर रहा है और उत्तर प्रदेश का कानपुर जो शहर है वो 11वें स्थान पर रहा है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में संस्कृत अध्ययन का सबसे बड़ा सेंटर बनाया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले में संस्कृत अध्ययन का सबसे बड़ा सेंटर बनाया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न अगला है कि 27 मार्च 2023 को किस राज्य सरकार केंद्र शासित प्रदेश ने यह घोषणा की है कि वह सारस एवं बारहसिंगा के लिए जंगलों में विशेष पार्क बनाएगी? तो ये घोषणा की है उत्तर प्रदेश सरकार ने। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय द्वारा स्टार्टअप मेले का आयोजन किया गया? तो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद विश्वविद्यालय द्वारा स्टार्टअप मेले का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न है कि भारतीय रेलवे द्वारा उत्तर प्रदेश के किस शहर को मेट्रो के जरिए संपूर्ण भारत से जोड़ने का निर्णय लिया गया? तो अयोध्या को संपूर्ण भारत से जोड़ने का निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश का पहला सेमीकंडक्टर पार्क बनाया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में पहला सेमीकंडक्टर पार्क बनाया जाएगा। अगला प्रश्न, प्रोफेसर हरिदत्त शर्मा को विश्व भारतीय सम्मान में नवाजा गया है, इसका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो इसका संबंध उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद यानी प्रयागराज जिले से है। प्रश्न अगला है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में ईट राइट मिलेट मेले का आयोजन किया गया? तो ये किया गया है लखनऊ में, यानी लखनऊ में ईट राइट मिलेट मेले का आयोजन किया गया है। प्रश्न अगला है कि प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के अंतर्गत कौन सा राज्य अल्पसंख्यकों को आवास देने में शीर्ष रहा है? तो ये रहा है आपका उत्तर प्रदेश। प्रश्न अगला है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने 21 नए ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे को मंजूरी प्रदान की है, इनमें से उत्तर प्रदेश के किन किन हवाई अड्डों को शामिल किया गया है?
तो ये किया गया है कुशीनगर और जेवर हवाई अड्डा को, यानी उत्तर प्रदेश के दो हवाई अड्डों को शामिल किया गया है जिनमें कुशीनगर और जेवर हवाई अड्डा आते हैं। अगला प्रश्न है कि 1 अप्रैल 2023 से किस राज्य सरकार ने कबाड़ नीति 2023 को लागू किया है? तो ये किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने, यानी उत्तर प्रदेश राज्य ने कबाड़ नीति 2023 को लागू किया है। प्रश्न अगला है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में रेशम कृषि महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में रेशम कृषि महोत्सव का आयोजन किया गया है। अगला प्रश्न है कि 1 अप्रैल 2023 को उत्तर प्रदेश में स्कूल चलो अभियान 2023-24 की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो ये की गई है योगी आदित्यनाथ के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न अगला है कि भारत सरकार की नई विदेशी व्यापार नीति 2023 के अनुसार उत्तर प्रदेश के कितने शहरों को निर्यात उत्कृष्ट शहरों में शामिल किया गया है? तो ये किया गया है तीन शहरों के। कौन-कौन से हैं वो? वाराणसी है, मुरादाबाद है और मिर्जापुर है। अगला प्रश्न है कि स्वदेश दर्शन योजना 2.0 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के किन शहरों का पर्यटन विकास किया जाएगा? तो ये किया जाएगा प्रयागराज और सीतापुर का। आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि केंद्र सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश बुंदेलखंड क्षेत्र में कितने सौर पार्कों की मंजूरी प्रदान की गई है? तो ये की गई है 8 सौर पार्कों की मंजूरी प्रदान की गई है। तो ये थे आपके वन लाइनर करंट अफेयर के प्रश्न जो मैंने इस वीडियो में करा दिए हैं। मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में नए करंट अफेयर के प्रश्नों के साथ उत्तर प्रदेश के। तब तक के लिए धन्यवाद।